स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में स्टडी विथ GIRI Sisters। तो जैसा कि हमारा चैप्टर नंबर फोर carbon और उसके compound, carbon and it's compound का चैप्टर हमने कंप्लीट कर लिया है। तो उसके जो क्वेश्चंस हैं आज हम लोग उसको यहीं पर देखेंगे और समझेंगे और उसका सोल्यूशन निकालेंगे। मैं ये जो इंग्लिश में लिखा हुआ है, मैं इंग्लिश में ही आपके MCQ और बाकी जो क्वेश्चंस के आंसर प्रोवाइड कर रही हूँ। यदि आपको हिंदी में ही मैं इसे समझाऊंगी तो ताकि दोनों मीडियम के बच्चों के लिए सुविधा हो, तो जो इंग्लिश में लिखा हुआ है उसे आप देखिए, उसको मैं इंग्लिश में भी बताते जाऊँगी, हिंदी में भी बताते जाऊँगी, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हमारा MCQ से। जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन है, carbon is a metal, non metal, semi metal, all of this. तो हमारा जो राइट आंसर होगा वो होगा नॉन मेटल, ठीक है। उसके बाद है amorphous allotrope of carbon is, amorphous allotrope क्या होता है carbon का? तो carbon का अमार्फस एलोट्रॉप होता है चारकोल, ठीक है। उसके बाद है next, which of the following fuels are has high highest calorific value. Highest calorific value किसकी होती है? आ, जैसे कि हमारे पास आंसर होगा जैसे कि कोक है, काउ डंग केक है, एलपीजी है और वुड है। तो जो हमारा जो राइट आंसर होगा वो होगा एलपीजी, ठीक है। Carbon dioxide gas is absorb by, किसकी carbon डाइऑक्साइड गैस को कौन अवशोषित या शोषित करता है? तो राइट आंसर होगा एक्वस एनओएच यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। ग्रीन हाउस गैस क्या हो सकते हैं? ग्रीन हाउस गैस होता है CO2। Carbon remains in free state, carbon remains in free state किस में हो सकता है? ग्रेफाइट में होता है, ठीक है। नेक्स्ट है which of the following is insoluble in water. Insoluble in water किस में होता है? Which of the following is insoluble in water किस में हो सकता है? तो हमारा जो राइट आंसर होगा वो है ए, यानी कि सी एस ओ फोर, ये इनसॉल्युबल ऑफ वाटर होता है, ठीक है। तो हम इसको लिख सकते हैं insoluble in water. Non carbon waste क्या होता है? Hydrogen. The air pollution from motor vehicles can be reduced by using it as a fuel. तो किसके द्वारा जो एयर पोल्यूशन मिटाया जा सकता है, कम किया जा सकता है? तो जो हमारा राइट आंसर होगा वो है नाइन का सीएनजी, ठीक है, CNG. Which is biodegradable polymer. Biodegradable polymer क्या होता है? तो जूट बैग होता है जिसको हम लोग फिर से रिसाइकल कर सकते हैं। Which is not a green house gas. Green house gas क्या नहीं हो सकता है? Nitrogen.
Which of the following devices directly convert solar energy into electrical energy में डायरेक्टली कन्वर्ट किया जाता है, वो है हमारे पास जिसका आंसर होगा सी नंबर, यानी कि सोलर सेल। इसको डायरेक्ट सोलर एनर्जी से इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करने का जो काम करता है वो है सोलर सेल, ठीक है। अब हम लोग आते हैं वेरी शॉर्ट आंसर टाइप यानी वीएसए में। वीएसए में क्या होगा, हम यहाँ पर लिखते जाएँगे या बोलते भी जाऊँगे तो अपना आप लिख सकते हैं। तो हमारे पास जो राइट आंसर है होगा, जैसे कि gas carbon is a good, यहाँ जो होगा वो है गुड, ठीक है। नेक्स्ट है is used in the formation of printers ink. Printers ink में कौन सा चीज़ जिसका यूज़ किया जाता है प्रिंटर्स इंक में, तो हम लोग इसको लिख सकते हैं लैम्प ब्लैक, ठीक है, लैम्प ब्लैक का यूज़ किया जाता है प्रिंटर्स इंक में, ठीक है। एब्जॉर्बिंग प्रॉपर्टी इज इनहेरिटेंट, इसका जो एब्जॉर्बिंग प्रॉपर्टीज है यहाँ पर एब्जॉर्बिंग है, तो जो क्वेश्चन है यहाँ पर चूँकि हमारे बुक में है वो गलत मुझे लग रहा है, इसलिए मैंने इसका आंसर नहीं आप लोगों को बताया है। यदि आपकी बुक में कुछ ऐसा हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ के उसका आंसर प्राप्त कर सकते हैं, यदि ऐसा नहीं है, क्योंकि मुझे लग रहा है मिस प्रिंटिंग है कुछ। फोर नंबर का आता है an ideal fuel should have a high calorific value होना चाहिए, तो राइट आंसर हम लोग लिख सकते हैं हाई, ठीक है, हाई कैलोरिफिक वैल्यू होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद है incomplete burning of fossil fuel produces carbon monoxide gas को बनाता है, जिसको हम लोग लिखते हैं सीओ, सीओ भी लिख सकते हैं, सीओ कार्बन मोनोऑक्साइड गैस, ठीक है। Bubbles of come out and opening of soft drink, bubbles किसका आता है, सीओ टू का बबल्स आता है। आपने देखा होगा ना, जब सॉफ्ट ड्रिंक खोलते हैं तो सीओ टू का बबल्स आता है बाहर, राइट आंसर सीओ टू होगा। Allotrope of carbon, allo sorry allotrope of oxygen क्या हो सकता है, राइट आंसर होगा O three, O three ozone को ही कहा जा सकता है allotrope of oxygen. The kinetic energy of wind is convert converted into, kinetic energy wind का जो कन्वर्ट किया जाता है विंड मिल्स में, वो किसमें कन्वर्ट किया जाता है, तो राइट आंसर होगा हमारे पास विंड इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, ठीक है। इसको हम लोग लिख सकते हैं इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिकल एनर्जी, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग आते हैं स्टेट ट्रू एंड फॉल्स में। तो ट्रू एंड फॉल्स में सबसे पहला है C N G is a relatively clean fuel, तो ये होगा ट्रू, ठीक है, ये होगा, मैं यहाँ पर लिख दे रही हूँ, यहाँ पर होगा ट्रू, ठीक है। Biogas is a burning, biogas on burning leaves behind ash, नहीं, बर्निंग के बाद बायोगैस ऐसा कुछ भी नहीं छोड़ता है, तो ये होगा false. C O two is a non poisonous, gas. तो ये तो सही बात है कि नॉन पॉइजनस होता है, डेडली पॉइजनस नहीं होता है, तो ये स्टेटमेंट फॉल्स है। Dilute sulphuric acid is not use for preparation of C O two gas, ये भी है कि डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड नहीं बना, प्रिपरेशन जो सी ओ टू का हम लोग करते हैं लैब में, उसमें डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड का यूज़ नहीं करते हैं। वो इसलिए नहीं करते हैं क्योंकि ये, सी एस ओ फोर बनाता है, जो कि एक लेयर बन जाता है दोनों के बीच में, जिससे कि कांटेक्ट नहीं हो पाता मार्बल पीसेस का, एसिड के साथ, जिससे कि सी ओ टू की जो बनने की प्रक्रिया होती है वो स्टॉप हो जाती है। इसलिए यहाँ पर एच टू एस ओ फोर का यूज़ नहीं किया जा सकता है सी ओ टू के प्रिपरेशन में। Biomass is an example of renewable source of energy. तो राइट आंसर क्या होगा? लिखा है बायोमास, तो हम इसको, ये जो स्टेटमेंट है ये है फॉल्स, ठीक है। इस तरह से हमने सब ये कर लिया। नेक्स्ट है हमारे पास कॉलम का कि match making कैसे करना है। तो match making में आप देखिए कि सिंबल ऑफ फ्लोरीन का जो सिंबल होता है वो कैसा होता है। यहाँ पर जो राइट आंसर होगा इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, थोड़ा और बड़ा कर देती हूँ आप लोगों को सुविधा होगा।
तो symbol of symbol of fluorine का जो होगा राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर देखिए सी सिक्सटी, इसका जो स्ट्रक्चर होता है वो सी सी सिक्सटी का स्ट्रक्चर में होता है। About one point five times heavier than air. कौन सा one point five times heavier than air होता है? सी ओ टू होगा। Gum boot is prepared by using, gum boot को किससे बनाया जाता है? तो पीवीसी, राइट आंसर होगा PVC. Turns blue litmus red, ये सी ओ टू को यदि हम वाटर में, सॉरी वाटर में हम लोग मिलाएंगे तो बनेगा एक एसिड बनेगा जिसको कार्बोनिक एसिड बोलते हैं, एच सी ओ थ्री, और वो ब्लू लिटमस को रेड में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। तो ये हो गया। अब ये जो टू कॉलम है उसको हम लोग ये करते हैं, मैच करते हैं। तो इसका जो आंसर होगा, even melt the polar ice caps, तो इसका आंसर क्या होगा? ए का होगा फाइव, ग्लोबल वार्मिंग, ठीक है। यूज्ड एज ए रेफ्रिजरेंट, इसका आंसर होगा ड्राई आइस का यूज करते हैं। और fuels do not leave any residue on burning, कोई भी रेसिड्यू नहीं बचता है जलने के बाद, तो उसको इसका आंसर क्या होगा? आ, इसका आंसर होगा सी का थर्ड नंबर, एलपीजी और सीएनजी में कोई भी कुछ भी नहीं बचता है। बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर क्या होता है जिसको कन्वर्ट किया जाता है? तो डी का होगा सेकंड नंबर, यानी कि प्रोटीन, ठीक है। इस तरह से हम match making कंप्लीट कर लिए। नेक्स्ट है हमारे पास क्या, find out the odd one. Odd one को फाइंड आउट करते हैं। इसमें ऑड वन में जो फाइंड आउट हम कैसे करेंगे कि।
पहले हम देखेंगे क्या कि डायमंड, लाइमस्टोन, मैग्नेसाइट और डोलेमॉइड, इनमें सबसे ज़्यादा ये होगा डायमंड है, ये फ्री स्टेट में होता है। Carbon, सोडियम, फास्फोरस, सल्फर, तो इसमें होगा फास्फोरस, ठीक है। LPG, hydrogen, dung cake, biogas, तो इसमें क्या होगा? हाइड्रोजन जो ऑड वन है। Wind energy, energy obtain from fossil fuel, tidal energy, geothermal, तो जो एनर्जी ऑब्टेन होता है फॉसिल फ्यूल से वो होगा। Hot water, steam, moving water, tides, तो जो इसमें होगा वो है स्टीम, ठीक है। ये है ऑड वन हो गया। नेक्स्ट है हमारे पास क्या कि answer the following question in one word, या फिर एक सेंटेंस में या फिर एक वर्ड में आंसर दीजिए, ठीक है। मैं कोशिश करूंगी कि यहीं पर आंसर आप लोगों को लिख के बता दूं। तो क्वेश्चन है कि which which of the allotropic forms of carbon is use as a lubricant in heavy industry. कौन सा एक carbon का एलोट्रोपिक बहुरूपता होता है, बहुरूप होता है जो कि हैवी इंडस्ट्री में लुब्रिकेंट के रूप में यूज़ किया जाता है। तो जो इसका आंसर होगा ग्रेफाइट, ठीक है। तो हम लोग इसका आंसर लिख सकते हैं कैसे, graphite, G R A P H I T, ठीक है, ग्रेफाइट हम लोग लिख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है कि by which compound the shells of snail and clams are made, किससे बनता है? तो इसका राइट आंसर होगा कार्बोनेट से बनता है, ठीक है। तो हम लोग लिख सकते हैं कार्बोनेट, ठीक है, कार्बोनेट। नेक्स्ट है name the carbonaceous compound that is use to in the manufacture of glass. Glass के मैन्युफैक्चर में कौन सा एक कार्बोनियस कंपाउंड होता है जिसका यूज किया जाता है? तो वो है हमारे पास सोडियम कार्बोनेट, ठीक है, कार्बोनियस कंपाउंड है तो sodium N A C O three, sodium का, सोडियम कार्बोनेट, ठीक है। नेक्स्ट है name the property by which the diamond is used as cutting of glasses. तो किस प्रॉपर्टी के कारण डायमंड का यूज किया जाता है कटिंग ग्लासेस में? आ, इसका भी देख लेते हैं आंसर। तो इसका जो आंसर होगा कि highest thermal conductivity and hardness के कारण, इसको मैं यहाँ पर बोल दे रही हूँ, आप लोग लिख लीजिएगा, highest thermal conductivity and hardness के कारण ही, इस गुण के कारण ही ग्लास कटिंग के रूप में डायमंड का यूज़ किया जाता है, ठीक है। उसके बाद आता है by which property C O two turns most blue litmus red. अपने एसिडिक प्रॉपर्टी के कारण, एसिडिक भी लिख सकते हैं, एसिडिक प्रॉपर्टी के कारण, एसिडिक प्रॉपर्टी कारण, सॉरी, एसिडिक प्रॉपर्टी के कारण ही ब्लू लिटमस रेड हो जाता है, ठीक है। What is the chief constituent of biogas का चीफ कॉन्स्टिट्यूएंट क्या क्या होता है? मीथेन होता है, carbon डाइऑक्साइड होता है और हाइड्रोजन होता है, ठीक है।
यहाँ मैं बोल दे रही हूँ मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन, ठीक है। उसके बाद क्या है कि what is the temperature of solid carbon dioxide, जिसको ड्राई आइस भी कहा जाता है, तो इसका जो टेम्परेचर होता है वो होता है minus seventy eight degree centigrade, ठीक है। उसके बाद है क्या, why C O two gas is not collected over water, क्योंकि C O two is fairly soluble in water, so that's why it is not collected over water. C O two is, uh, fairly soluble in water, that's why C O two is not collected over water. ये लिख सकते हैं हम लोग। सी ओ टू बहुत मतलब, आ, आसानी से पानी में घुल जाता है, इसीलिए सी ओ टू का यूज़ नहीं किया जाता है पानी के उप-, मतलब पानी के ही, आ, उम, पानी के ऊपर सी ओ टू का, आ, कलेक्ट नहीं किया जाता, इकट्ठा नहीं किया जाता है, ठीक है। What is the cleanest form of energy? Cleanest form of energy हम लोग लिख सकते हैं क्या कि क्लीनेस्ट फॉर्म ऑफ एनर्जी होता है, आ, जियोथर्मल एनर्जी भी लिख सकते हैं, विंड एनर्जी भी लिख सकते हैं, सोलर एनर्जी भी लिख सकते हैं, आप कुछ भी लिख सकते हैं जो कि क्लीनेस्ट फॉर्म हो। तो सोलर एनर्जी क्लीनेस्ट फॉर्म हुआ, ठीक है। उसके बाद हम लोग लिख सकते हैं इस सेलुलोज इज़ अ मोनोमर और या पॉलीमर, तो हम सेलुलोज क्या है, पॉलीमर होता है, ठीक है। इस तरह से ये हमारा ये, आ, वन वर्ड और वन सेंटेंस वाला क्वेश्चन का आंसर हो गया है। और नेक्स्ट हम लोग, मैंने कॉपी में लिख रखा है, आप लोगों को इसके बाद के जो क्वेश्चंस हैं इसके बाद आप देखिए, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है।
तो शॉर्ट आंसर टाइप जो है ऐसे ही, यानी कि शॉर्ट आंसर टाइप जो क्वेश्चन आंसर है उसको हम, मैं इस तरह से आपके लिए कॉपी में लेके आई हूँ, क्योंकि बहुत सारा लंबा लंबा है, मीन्स बहुत सारे लंबे आंसर होंगे तो बोर्ड पे लिखा नहीं जा सकता है, तो मुझे लगता है कि इसे समझने में आपको आसानी होगी। और मैंने इंग्लिश में लिखा है और हिंदी में इसको एक्सप्लेन भी कर दूँगी ताकि आपको दोनों, हिंदी इंग्लिश दोनों में समझ में आ जाए और दोनों के मीडियम के बच्चों को असुविधा ना हो। तो जिस तरह की हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि how does carbon occur in nature, nature में कार्बन किस तरह से उपस्थित है या पाया जाता है, तो हम क्या जानते हैं कि फ्री स्टेट में डायमंड में है, ग्रेफाइट में, कोक में है, कोयले में होता है। कंबाइंड स्टेट में लाइमस्टोन, मार्बल, डोलेमाइट वगैरह में होता है। और उस तरह से गैसियस स्टेट में होता है C O two, L P G, C N G के रूप में होता है, ठीक है। ये इसका आंसर हुआ। उसके बाद है हाउ डज एलोट्रॉपी ऑकर्स, बहुरूपता किस तरह से पाई जाती है, बहुरूपता क्यों होती है। तो बहुरूपता पाई जाती है या पाई जा-, किस तरह से पाई जाती है, due to difference in crystal structure और डिफरेंस इन Difference in number of atoms in molecules. Molecules में जो एटम्स की जो संख्या होती है वो अलग-अलग होती है, या फिर उनका क्रिस्टल जो स्ट्रक्चर होता है वो अलग-अलग हो सकता है, तो उनके कारण ही बहुरूपता पाई जाती है, ठीक है। What is lamp black? Lamp black क्या होता है? तो लैम्प ब्लैक क्या है कि रिच कार्बोनियस कंपाउंड होता है, एक रिच कार्बोनियस जिसमें बहुत अधिक मात्रा में, प्रचुर मात्रा में, अ, कार्बोनियस कंपाउंड है, अ, जिसमें बहुत अधिक carbon की मात्रा होती है। और ये किस तरह से होती है, जैसे कि ये किरोसिन तेल और वगैरह यूज़ करेंगे और उसके ऊपर एक वेट ब्लैंकेट को कवर कर देंगे तो क्या होगा, एक लिमिटेड सप्लाई ऑफ एयर होता है, जिसके कारण ये बहुत ज़्यादा ब्लैक उसके ऊपर से, अ, मिलेगा आपको, जिससे कि उसी को ही लैम्प ब्लैक कहा जाता है। इसका यूज़ किया जाता है मेकिंग carbon पेपर में, शू पॉलिश में, जापान पेंट में और इन वोल्कनाइजेशन, अ, रबर बनाने में भी यूज़ किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है why wood charcoal is use in gas mask. Gas mask में वुड चारकोल का क्यों यूज किया जाता है? ड्यू टू इट्स पोरेसिटी, इसके जो पोरेसिटी के कारण मतलब बहुत छोटे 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 बहुत ज़्यादा छिद्र होते हैं, जिसके कारण wood charcoal can absorb the solute of substance, किसी भी सब्सटेंस सल्यूट को एब्जॉर्ब कर लेता है और ये पॉइजनस गैसों को भी एब्जॉर्ब कर सकता है और प्यूरिफाइंग वाटर को भी, अ, वाटर को भी प्यूरिफाइंग कर सकता है। इसीलिए वुड चारकोल का यूज़ किया जाता है गैस मास्क बनाने में। That's why, um, wood charcoal is use for making gas mask, ठीक है। नेक्स्ट है what are the chemical, what are the chemical required for laboratory preparation of CO two. CO two, um, बनाने के लिए क्या केमिकल यानी क्या रासायनिक प्रतिक्रिया, किस रासायनिक, अ, चीज़ों की जरूरत पड़ती है जिसके कारण CO2 का प्रिपरेशन होता है। तो पीसेस ऑफ मार्बल स्टोन होता है सी ए सी ओ थ्री, जिसको कैल्शियम कार्बोनेट भी कहा जाता है, और डाइल्यूट एच सी एल, इन दोनों का रिएक्ट कराएँगे तो हमें C A C L two precipitate के रूप में मिल जाएगा, ये सॉल्ट है, और सी ओ टू गैस हमें मिलेगी और plus H two O water की उत्पत्ति होगी। ये भी है क्वेश्चन क्या कि, सी ए सी ओ थ्री के साथ हम, अ, एच टू एस ओ फोर का यूज नहीं करते हैं। वो इसलिए नहीं करते हैं क्योंकि जो कंपाउंड बनेगा हमें सी एस ओ फोर, वो क्या करेगा, एक, अ, लेयर बना देता है वाटर के संपर्क में, वाटर के साथ, और उसके बाद क्या होता है कि एक लेयर बनने के कारण एसिड और, अ, कैल्शियम कार्बोनेट का संपर्क टूट जाता है, जिससे कि सी ओ टू गैस बनना बंद हो जाता है। ये एक बहुत अच्छा क्वेश्चन आता है और बहुत इंपॉर्टेंट भी है, तो इसका भी ये क्वेश्चन आ सकता है। तो इस तरह से, अ, सी ओ टू गैस का प्रिपेयर, अ, प्रिपरेशन करते हैं लैब में, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन क्या कि mention two uses of Teflon. Teflon का दो यूज बताइए और पीवीसी का यूज क्या होता है। टेफ्लॉन का यूज क्या होता है? For making non stick, non stick बर्तन देखा है आपने, उसमें यूज किया जाता है, कुकिंग यूटेंसिल, गैस्केट्स में और पंप पैक, पैकिंग्स में भी यूज किया जाता है। पीवीसी का अपने नाम सुना ही होगा कि रेनकोट्स वगैरह बनाने में, कर्टेंस, कर्टेंस क्लॉथ्स बनाने में, गम बूट बनाने में और वाटर पाइप्स बनाने में भी यूज किया जाता है, ठीक है।
Name two alternative source of energy and mention their usage जैसे एक सातवां नंबर क्वेश्चन है तो सोलर एनर्जी विंड एनर्जी क्या है? अल्टरनेटिव सोर्स है। सोलर वाटर हीटर इसका यूज़ है सोलर कुकर है सोलर सेल्स है। विंड एनर्जी का क्या लिखते उदाहरण है? वाटर लिफ्टिंग पंप पंप के द्वारा वा, वाटर को लिफ्ट करने में काम में विंड एनर्जी का यूज़ किया जाता है। फिर फ्लोर मिल्स वगैरह में भी विंड एनर्जी का यूज़ किया जाता है। What will be observe when excess CO2 is pass through lime water क्या आप देखेंगे, आप क्या देखेंगे कि जब एक्सेस अधिक मात्रा में यदि CO2 गैस को लाइम वाटर सोल्यूशन में प्रवाहित करने पर क्या आपको देखने को मिलेगा? तो हम क्या जानते हैं कि जब CO2 गैस प्रवाहित की जाती है लाइम वाटर में तो क्या होता है कि ये पहले मिल्की एक दूध जैसा बनता हुआ दिखाई देगा, मिल्की दिखाई देगा और एक इनसॉल्युबल CaCO3 हमें मिलेगा, यानी कैल्शियम कार्बोनेट की प्राप्ति होगी हमें। और देन उसके बाद हम यदि एक्सेस अमाउंट ऑफ़ CO2 डालेंगे, उसमें गैस को डालेंगे तो क्या होगा कि ये मिल्कनेस है वो डिसअपियर हो जाएगा। जो पहले जो दूध वाला जो रंग था वो बिल्कुल ही गायब हो जाएगा और उसकी जगह पर जब एक्सेस अमाउंट ऑफ़ CO2 डालेंगे तब और बनेगा कैल्शियम बाइकार्बोनेट, ठीक है, कैल्शियम बाइकार्बोनेट बनेगा और जो कि ये सॉल्युबल होता है। देखिए पहले इनसॉल्युबल हुआ, कैल्शियम कार्बोनेट इनसॉल्युबल है और ये ये मिल्की कलर हुआ और बाद में ये डिसअपियर हो गया, मिल्कनेस इसका गायब हो गया और हमें मिला सोडियम बाइकार्बोनेट जो कि सॉल्युबल होता है, ठीक है। इस तरह से करके हम ये क्वेश्चन आपका शॉर्ट आंसर टाइप हमने कवर कर लिया है। आई होप सबको आप लोग अच्छे से समझ में आया है और लॉन्ग आंसर आंसर उसी तरह से पॉसिबल नहीं है कि इस तरह से लिखा जा सके। और मुझे लगता है कि आप अच्छे से जो एक्सप्लेनेशन वाले जो वीडियो है उसको देखेंगे और ये क्वेश्चन आंसर भी करेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। फिर भी आप अच्छे से सेल्फ स्टडी करिए, बहुत ज़रूरी है। और ठीक से देखिए, साइंस बहुत टफ नहीं होता, बहुत ईजी होता है, इंटरेस्ट लेके पढ़ेंगे तो सब ईजी है, ठीक है। तब तक हमारे चैनल को देखते रहिए और प्लीज़ शेयर ज़रूर करिए और बच्चों को भी लाभ मिल सके और भी एग्जाम में बच्चे अच्छा कर सकें, ठीक है। थैंक यू, फिर मिलते हैं, बाय।